हेलो क्लास, कैसे हैं आप? आज का हमारा टॉपिक है roles of peer group in education, यानी शिक्षा में सहकर्मी समूह की भूमिका। एजुकेशन में शिक्षा सम, सहकर्मी समूह की क्या भूमिका होती है, इसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इस टॉपिक में दो वर्ड आए हैं, Peer Group. सबसे पहले हम इनका मतलब जानने की कोशिश करेंगे। पीर का मतलब होता है refers to the people who are equal in such respect as age, education और सोशल क्लासेस, यानी ऐसे लोग जो एज में, एजुकेशन में, सोशल क्लास में, एबिलिटी यानी योग्यता में, क्वालिफिकेशन में सेम हैं, वो सब पीर कहलाते हैं। पीर का मतलब होता है सहकर्मी, साथी। यहाँ आप पिक में देख सकते हैं, ये बच्चे हैं, ये सब एक एज के हैं, इनकी एक क्वालिफिकेशन है, एक क्लास के हैं, इनका पर्पस कॉमन है, इनका एम्स एक है, इनकी सोच एक है, इनकी एबिलिटी एक है। तो इस प्रकार के जो लोग होते हैं या जो बालक होते हैं वो पीर कहलाते हैं। अब अगर ग्रुप की बात करें तो Peer Group अगर पूरी समझने की कोशिश करें तो पीर तो आप समझ गए, एक मीनिंग और देख लेते हैं। Anyone who has one or more characteristics of roles in common with one or more other individuals, gender, age, occupation, social group, E T C. यानी ऐसे लोग जो जेंडर में, एज में, ऑक्यूपेशन में, सोशल ग्रुप में एक दूसरे से सेम हैं, वो सब पीर कहलाते हैं। और ग्रुप की अगर बात करें, any collection of two or more people who interact and influence one another and who share a common purpose, यानी दो या दो से अधिक लोगों का ऐसा समूह जो एक दूसरे से अपने कॉमन पर्पज को शेयर करते हैं, वो ग्रुप्स कहलाता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि बच्चों का एक ऐसा समूह या लोगों का एक ऐसा समूह जो कि सेम एज के हैं, सेम ग्रुप के हैं, सेम इंटरेस्ट है और वो अपनी बातों को एक दूसरे के साथ में शेयर करने में कंफर्टेबल हैं, तो वो जो है क्या कहलाएँगे, Peer Groups कहलाएँगे।
अब educational role of the peer group, यानी सहकर्मी की भूमिका शिक्षा में क्या है, इसके कुछ पॉइंट्स हैं, देख लेते हैं बच्चों। पहला पॉइंट है इट सोशलाइज द इंडिविजुअल्स, ये इंडिविजुअल्स को सोशलाइज करता है, सामाजिक बनाता है। It helps to develop balance personality, ये आपकी पर्सनालिटी को बैलेंस करता है, डेवलप करता है। इट फैसिलिटेट मेंटल डेवलपमेंट, आपकी मानसिक क्षमता को बढ़ाता है। इट फेवर्स फिजिकल डेवलपमेंट, ये आपकी शारीरिक विकास को बढ़ाता है। इट इनकलकेट सोशल वैल्यूज, ये सामाजिक मूल्यों को प्रोत्साहित करता है। इट डेवलप्स लीडरशिप क्वालिटीज, ये आपके अंदर एक नेतृत्व करने की क्षमता को विकसित करता है। It foster talents and creative abilities, ये आपके अंदर टैलेंट को बढ़ाता है, प्रोत्साहन देता है और नई योग्यता को क्रिएटिव करता है, खोज करने को करने बढ़ाता है। और लास्ट पॉइंट है इट अकल्चरेट्स, यानी ये आपको आत्मसात होने को प्रेरित करता है। तो इस तरह से ये कुछ पॉइंट्स थे, कुछ और भी पॉइंट हैं, इसको भी देख लेते हैं। Role of peer group in education में गेटिंग अलोंग विथ अदर, यानी ये आपको दूसरों के साथ एक नई चीज़ को समझने के लिए, आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। डेवलपिंग मोरल एंड वैल्यूज, यानी ये आपकी नैतिकता और मूल्यों को डेवलप्ड करता है। लर्निंग अप्रोप्रिएट सोशल कल्चरल रोल्स, यानी ये जो आपकी सोशियो कल्चरल सामाजिक सभ्यता की भूमिका है उसको सीखने में सहायता करता है। अचीविंग पर्सनल इंडिपेंडेंस, और जो आपकी पर्सनल इंडिपेंडेंस है उसको भी अचीव करने में मदद करता है। तो इस प्रकार से ये एक टॉपिक था जो इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों से डिस्कस किए हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thank you.